क्या बिहार में 10 लाख सरकारी नौकरी देने की बात भी एक जुमला साबित होगी? क्या 10 लाख नौकरी के नाम पर बिहार के युवाओं को ठगा जा रहा है? असंभव है 10 लाख सरकारी नौकरी देना फिर भी 10 लाख नौकरी देने का वादा क्यों किया जा रहा है? बिहार में तेस्वी यादम ने 10 लाख सरकारी नौकरी देने का वादा किया था पर सवाल ये है कि बिहार में तेस्वी यादम के 10 लाख नौकरी देने के वादे की हवा निकल जाएगी बिहार की सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है बिहार से ही सबसे ज्यादा लोग रोजगार की तलास में पलायन करते हैं लोग रिक्सा तक चलाने के लिए दिल्ली पंजाब और मुंबई जाते हैं बिहार में कल कार खाने तो है नहीं तो ऐसे में लोगों को अपनी रोजी रोटी के लिए अपना घर और बिहार छोड़ना पड़ता है पिछले कुछ सालों में रोजगार का मुद्धा बिहार में चाया रहा खास कर बिहार विधान सवह में तेश्वी आदम ने इस पर खूब बात की और वोट भी बटोरे तेश्वी आदम से हर कोई पूछने लगा कि नौकरियां कब मिलेंगी सीम नितिस कुमार ने भी ऐलान कर दिया है कि बंपर बहाली होगी दस लाख नौकरियां दी जाएंगी इसके अलावे दस लाख रोजगार भी दिये जाएंगे दोनों का इंतिजाम इतना करवाएंगे सरकारी और सरकार के बाहर भी हर तरह से इतना ज़्यादा काम पढ़ना चाहिए कि यह हो जाएगा तो हम लोगों का मन तो है कि भाई इसको तो हम लोग 20 लाख तक पहुँचाएं इसके लिए पूरे तौर पर हम लोग हर जगा इन सब चीजों को काम करेंगे ताकि यह सब काम में आप समझ लिजे कितना ज़्यादा होगा ऐसे में सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि क्या इतनी संख्या में नौकरिया देना बिहार सरकार के बूते की बात है अगर है तो क्या नितिस्कुमार इस बात का इंतजार कर रहे थे कि तेजेस्वी दूसरी बार सरकार में उनके साथ आएंगे तो ही नौकरी देंगे जब 10 लाख सरकारी नौकरियां दी जा सकती थी तो पिछली सरकार क्या तेजेस्वी के सरकार के आने का इंतजार कर रही थी सवाल बड़े हैं जिसका जवाब आपको तलासने हैं चलिए इसे कुछ आंकडों के जरिये समझने की कोसिस करते हैं क्या बिहार में 10 लाख सरकारी नौकरी देना संभव है बिहार का बजट 2021-22 में 2.17 लाख करोड था जो 22-23 में बढ़कर 2,37,691 करोड हो गया जिसमें सिक्षा, स्वास, बिजली, निर्मान, सरक, बिहार सरकार के मौझूदा करमचारी सहित बिकास की कई योजना सामिल है इस बजट पर भी बिहार के कई बिभागों में काररत करमचारी के वेतन का भुकतान अनियमित है यानि समय पर उन्हें तनखवा नहीं मिलती है कई-कई बिभागों में साल भर की सेलरी के बदले 2 या 3 मेहने की ही सेलरी मिलती है जिसकी मुख्य वजह है कि विभागों के पास पैसे की कमी होना सरकार के पास प्रयाप्त पैसे का ना होना ऐसे में अगर सरकार 10 लाग सरकारी नौकरी देती है तो कम से कम 22,000 करोर का अतरिक्त बोच सरकार पढ़ेगा जिसके लिए अतरिक्त बजट की जरूरत पढ़ेगी पर ये पैसे आएंगे कहां से ये बड़ा सवाल है बिहार में उध्योग धन्दे है नहीं कलकार खाने है नहीं बिहार के राजस्व का एक बड़ा जरिया सराप था वो भी बिहार में पूंतह बंद है तो ऐसे में ये बड़ी चुनौती होगी कि ये पैसा कहां से आएगा खुद सीम नितिस कुमार ने भी तेस्वी यादब के 10 लाख सरकारी नौकरी के दावे पर कई वार सवाल उठा चुके हैं 2020 में नितिस कुमार ने गोपाल गंज के भोरे और सीवान के जीरदोई में चुनावी रैली को संभोधित करते हुए कहा था आजकल कई लोग कह रहे हैं कि सत्ता में आएंगे तो खुब नौकरिया देंगे लेकिन इसके लिए पैसे कहां से लाएंगे क्या ये पैसे जेल से आएंगे करने का न कोई ज्यान है न कोई जानकारी है कि कहा होगा आज कर हम देखते कहता है तना लोग को नौकरी देगा अच्छा ऐसा कहीं है कोई दुनिया में जी आप उतने लोगों को नौकरी देगा तो बाकी कहा नी दोगे, सबको देदो, आप पैस्वा कहां से लाओगे, जिसके चलते अंदर गया हो सी पैस्वा से होगा, कह राज जी में तो नहीं पैसा होगा सत्तपक्च और आरजेडी के नेता हमेशा इस बात पर जोड देते हैं कि अगर तिजस्वी विल पावर दिखाएंगे तो इस वादे को पूरा कर सकते हैं लेकिन आकडों के लिहाद से कम से कम पैसे के लिहाद से ऐसा होता दिखता कता ही मुम्किन नहीं लग रहा अगर ऐसे में भी मौजूदा हालात में बिहार के लोगों के वोट को साधने के चक्कर में अगर दस लाख नौकरियां दे दी गई तो क्या होगा इसका बखुवी अंदाजा आप लगा सकते हैं अगर ऐसा हुआ तो बिहार की अर्थ बेवस्था पूरी तरह चर्मर आ जाएगी सरकार के बादों के तहट बहाल हुए दस लाख लोगों के सेलरी के संकट के साथ साथ बिहार सरकार के मौजूदा करमचारी के भी वेतन पर भी एक बड़ा संकट आ जाएगा बिहार में विकास और निर्मानकार प्रॉपर फंडिंग ना हो पाने के कारण या तो रुख जाएंगे या बंध हो जाएंगे यानि आर्थिक मोर्चे पर पहले से गरीब बिहार बदहाल ही नहीं बरबाद हो जाएगा वैसे अबादी के लिहाद से बिहार भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज है नितियायोक के रिपोर्ट के एनुसार बिहार भारत का सबसे गरीब राज है MPI के हिसाब से 2015-16 में बिहार का हर दूसरा व्यक्ति गरीब था जबकि ये राश्टी अस्तर पर हर चार में से एक बिहारी गरीब था अब ऐसे पिछडे राज में एक साथ इतना रोजगार क्या संभव है कम से कम कागजों पर नहीं लगता वैसे सरकार विकास के खर्चों में कटोंती करे मरीन ड्राइव और नया म्यूजियम बनाने के बदले लोगों को रोजगार देने पर पैसा खर्च करे तो हो भी जाए पर विकास की रफ्तार को रोक कर नौकरियां देना कहां तक बिहार के हित में होगा नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके जरूर बताईएगा साथ ही ये भी बताईएगा कि क्या दस लाख नौकरी देने में बिहार सक्चम है विकाश कुमार न्यूस लाइफ डेस्क पटना